नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका MUJAVDIYA MANISH channel पर। और मैं जीन पियाजे के बारे में कुछ खास खास क्वेश्चन लेकर आया हूँ, ठीक है, तो जो आपके एग्जाम में आते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर हमारे ग्रुप में ऐड होने के लिए आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं 9753749986, ठीक है। ये आज की मैं एक ट्रिक लेकर आया हूँ, आप इस ट्रिक को देखें और आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। पहले तो आपके पहला क्वेश्चन आता है जीन पियाजे। जीन पियाजे का जन्म कहाँ हुआ था? तो जीन पियाजे का जन्म हुआ था स्विट्जरलैंड। कहाँ पर? स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड में जीन पियाजे का जन्म हुआ था अट्ठारह सौ छियानवे में। अट्ठारह सौ छियानवे में जीन पियाजे का जन्म हुआ था स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी। कौन सी पुस्तक लिखी थी? उन्नीस सौ तेईस में एक इन्होंने पुस्तक लिखी थी। कौन सी? उन्नीस सौ तेईस में इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, the language, the language of thought of the child, ठीक है, the language of thought of the child, ये पुस्तक लिखी थी जीन पियाजे ने उन्नीस सौ तेईस में, ठीक है। इसके बाद आपसे पूछा जाता है बच्चों के बौद्धिक विकास की चार अवस्थाओं की पहचान किसने की थी? तो बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की थी जीन पियाजे ने। किन्होंने? जीन पियाजे ने की थी, ठीक है। जीन पियाजे ने बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की थी। इसे और एक और नाम से भी जाना जाता है, एक विकासात्मक अवस्था, विकासात्मक सिद्धांत और अवस्था सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। अवस्था सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है विकास के बौद्धिक विकास को, ठीक है। चलिए, जीन पियाजे ने बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की थी। वो कौन-कौन सी हैं तो मैं आपको एक Trik se याद करवाना चाहता हूँ। वो Trik अगर आपको पसंद आए तो बताना क्या है। ये लीजिए, श्याम सर ने पापा, मम्मी और आपको खाने पर बुलाया। मतलब श्याम सर ने पापा को, मम्मी को और आप सभी जो भी ऑनलाइन क्लास देख रहे हैं आप सभी को खाने पर बुलाना, बुलाया। किन्होंने? श्याम सर ने। तो कैसे याद रखोगे? देखो श्याम सर तो आप ऐसे ही याद रख लेना, श्याम तो ऐसे ही मैंने ऐसे ही जोड़ दिया था। स से आप याद रखोगे कौन सी? संवेदी प्रेरक अवस्था। स से क्या याद रखोगे? संवेदी प्रेरक अवस्था। कहाँ तक होती है? जीरो से दो। इंग्लिश में भी ये याद रख लेना, ठीक है। अगर ठीक है, फिर प से क्या आएगा? पापा से क्या आएगा? प, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, दो से सात वर्ष। म से क्या आएगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह वर्ष। और ये मैंने आपको ऑलरेडी ऐसे ही जोड़ दिया।
आप में अ से आएगा आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह से पंद्रह। तो आपको क्या याद रखना है, श्याम सर ने पापा मम्मी और आपको खाने पर बुलाया। ठीक है, याद रखोगे कि नहीं रखोगे? ये अगर Trik आपको पसंद आती हैं तो आप एक बार लाइक कर सकते हैं, कमेंट ज़रूर करें। ठीक है, आज मैं बैठा था ऐसे ही तो मैंने कहा कुछ थोड़ी सी Trik बना के आप सभी का मन बहलाया जाए। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो कमेंट ज़रूर करें। क्या याद रखोगे, संवेदी प्रेरक अवस्था होती है आपके जीरो से दो वर्ष, पूर्व दो से सात वर्ष, मूर्त सात से ग्यारह वर्ष, औपचारिक ग्यारह से पंद्रह वर्ष। ये एग्जाम में बार बार क्वेश्चन आते हैं तो आपको याद रखना है, श्याम सर ने पापा मम्मी और आपको खाने पर बुलाया। स से आ जाएगा संवेदी, प से आ जाएगा पूर्व, म से आ जाएगा मूर्त, आ से आ जाएगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके सामने। पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में है? पहला क्वेश्चन ये। तो दो से सात क्या बताया था? पापा, श्याम सर ने, श्याम सर ने पापा मतलब पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है दो से चार। श्याम स से हो जाएगा संवेदी जीरो से दो, दो से सात, सात से ग्यारह और ग्यारह से पंद्रह। ये तो आपको याद रखना है, जीरो से दो, जीरो से दो, दो से सात, सात से ग्यारह, ग्यारह से पंद्रह, है ना। यहाँ, यहाँ क्या याद रखोगे, स से श्याम सर ने पापा मम्मी और आपको खाने पर बुलाया। बस। जीन पियाजे मुख्य कौन से क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं? तो भाषा विकास में तो आपके कौन जाने जाते हैं? भाषा विकास में जाने जाते हैं आपके नोम चोमस्की। तो संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में दूसरे का बी। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था कौन सी है? संज्ञानात्मक अवस्था की दूसरी कौन सी है? पहली तो श्याम सर संवेदी प्रेरक अवस्था जीरो से दो, दो से सात पापा पूर्व ये आ जाएगा, पापा दो से सात, म से मम्मी सात से ग्यारह, है नहीं, और बुलाया आपसे औपचारिक ग्यारह से पंद्रह। ठीक है, ये तीन क्वेश्चन। चलिए, ये मैंने आज आपको थोड़ी सी पाँच मिनट की एक Trik बताई है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कर सकते हैं, कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा वीडियो, है ना। लाइक कमेंट और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी प्यारे भाइयों बहनों का बहुत बहुत स्वागत।